इंडियन passport आप रिन्यू करना चाहते हैं, आपका passport expire हो चुका है या फिर एक्सपायर होने वाला है और आप उसे Renewal करना चाहते हैं तो कैसे रिन्यू करेंगे। इसके अलावा आप अपने passport में किसी भी प्रकार का सुधार करना चाहते हैं, जैसे कि नाम, एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, पति या पत्नी का नाम, या फिर ecr को नॉन ecr में करना चाहते हैं, किसी भी प्रकार का सुधार करना चाहते हैं तो कैसे Renewal करेंगे और कैसे passport में सुधार करेंगे, सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियोज में देने वाला हूँ। वीडियोस काफी खास होने वाला है, शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियोस पूरा जरूर देखिए। चैनल पर पहली बार हो, इसी प्रकार की वीडियोस देखना पसंद है, चैनल को अभी Subscribe और फॉलो जरूर कीजिए। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इंडियन passport की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पर हम क्लोज पर क्लिक करेंगे। अगर यदि आपका पहले से कोई भी आईडी बना हुआ है तो आप उसी आईडी से ही यहाँ पर अपना Renewal का फॉर्म भर सकते हैं। अगर यदि आपका अभी तक आईडी इसमें क्रिएट नहीं है तो आपको ऊपर न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन इस पर क्लिक करना है। आप दिल्ली से आते हैं तो आप फर्स्ट वाले विकल्प का क्लिक करेंगे। अगर यदि आप दिल्ली से नहीं है, कहीं दूसरे का passport ऑफिस है तो आप सेकंड passport ऑफिस पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर आपको आपका मेन passport ऑफिस का चयन करना है। मैं रहता जबलपुर में हूँ, लेकिन मेरा जो कैपिटल मेन passport ऑफिस है वह भोपाल का है, तो मैं यहाँ पर भोपाल का चयन कर लूंगा। यहाँ पर आईडी बनानी है, आप आईडी किसी के भी नाम का बना सकते हैं। अगर यदि आप जिसका passport आवेदन कर रहे हैं तो आप उसके नाम का भी आईडी बना सकते हैं। अब यहाँ पर जो भी रेड स्टार में लगा हुआ है उन बॉक्स को, कॉलम को भरना आपको जरूरी है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप गिवन नेम दे देंगे, यानी कि फर्स्ट नेम दे देंगे। सरनेम अगर यदि नहीं भी देना चाहें तो छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं। डेट ऑफ बर्थ का आप यहाँ चेंज कर लेंगे। कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, पहले सन का चेंज करेंगे, फिर मंथ का चेंज करेंगे, फिर डेट का चेंज कर लेंगे। इसके बाद आपको ईमेल आईडी दर्ज करना है। ईमेल आईडी सही तरीके से आपको दर्ज करनी है क्योंकि उस पर एक वेरिफिकेशन लिंक पहुंचाया जाएगा। ईमेल आईडी देने के बाद आप उसी ईमेल आईडी को अपना लॉगिन आईडी रखना चाहते हैं तो यस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करके आप अपना यूनिक यूजर नेम बना लेंगे। फिलहाल आप यस पर ही क्लिक रहने देंगे। जो भी आपका ईमेल आईडी है वही आपका लॉगिन आईडी बन जाएगा। अब पासवर्ड आपको दर्ज करना है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है। आप अपने नाम का कोई भी पहला अक्षर कैपिटल रख लेंगे, उसके बाद जो भी नंबर आप डालना चाहते हैं लास्ट में डाल सकते हैं। जो पासवर्ड आपने ऊपर डाला है उसी पासवर्ड को नीचे कंफर्म करेंगे। हिंट क्वेश्चन में आप जो भी क्वेश्चन सेलेक्ट करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करेंगे और उसी का आंसर नीचे हिंट में फिल कर देंगे। इस कैप्चर कोड को बॉक्स में दर्ज करके रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। अब आपकी ईमेल आईडी पर एक लिंक पहुंचाया गया है, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे और आप अपना ईमेल आईडी वहां पर वेरीफाई करवा लेंगे। ईमेल आईडी दर्ज करेंगे तो आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा। जब आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा आपको दोबारा से इसी होम पेज पर आना है, एग्जिस्टिंग यूजर लॉगिन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो भी आपने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ था, जो कि आपने यूजर आईडी बनाया हुआ है, उसे यहाँ दर्ज करेंगे, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और पासवर्ड दर्ज करके लॉगिन हो जाएंगे पोर्टल से। सिंपल तरीका है, नहीं पता तो इसके ऊपर मैंने प्रॉपर वीडियोस बना दिया था, करके देख लेना, ऊपर लिंक मिल जाएगा आपको वीडियोस का। अब जब आप लॉगिन हो जाते हैं तब आपको क्या करना है, अप्लाई फ्रेश passport रीइशू इस पर आपको क्लिक करना है। नीचे क्लिक है टू फिल एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। अब आपको passport में सुधार करना है तो री इशू ऑफ passport इस पर आप क्लिक करेंगे। अब अगर यदि आपके passport में किसी भी प्रकार का सुधार है तो यहाँ पर आप किस चीज़ को सुधार करना चाहते हैं उस पर टिक करेंगे, और अगर यदि किसी भी प्रकार का सुधार नहीं है तो सीधे ही आप नॉर्मल या तत्काल। अगर आपको जल्दी passport चाहिए तो उसकी फीस एक्स्ट्रा होती है, फिर तत्काल में आप क्लिक करेंगे। अगर नॉर्मल passport के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो नॉर्मल पर क्लिक करेंगे। passport में आपको कितने पेजेस चाहिए, 36 या 60, उसका चयन करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और अगर किसी भी प्रकार का सुधार है तो यहाँ पर फर्स्ट वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे। चेंज इन एग्जिस्टिंग पर्सनल पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे विकल्प आ जाएंगे कि आप किस चीज़ का सुधार करना चाहते हैं। अगर यदि आप नेम का सुधार करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर यदि आप passport में एड्रेस सुधार करना चाहते हैं तो एड्रेस पर क्लिक करेंगे। पत्नी या पति का नाम सुधार करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। सिग्नेचर वगैरह passport में चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपका passport नॉन ecr है और आपने ecr passport बनवा लिया था तो आप उसको चेंज करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सुधार करना चाहते हैं तो डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करेंगे। सरनेम पे सुधार करना चाहते हैं तो सरनेम पर क्लिक करेंगे। मेरे केस में तीन चीजों का सुधार होना है। एक डेट ऑफ बर्थ का, डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करता हूँ। दूसरा रिलेशन नेम में यानी कि husband नेम में फर्स्ट नेम में सुधार होना है तो मैं यहाँ पर स्पाउस नेम पर क्लिक करता हूँ। और तीसरा है एड्रेस सुधार, तो मैं एड्रेस पर क्लिक करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर तीन सुधार मुझे करना है तो यहाँ पर मैंने तीन चीज़ों को टिक कर लिया है। आपके में अगर सुधार नहीं हो तो आप इसे अनटिक ही रहने देंगे। यहाँ पर देख रहे हैं डैमेज passport. अगर यदि आपका passport फट गया है, बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है, पानी वगैरह में गिरने के बाद पेजेस वगैरह उसके गल चुके हैं, ऐसी कंडीशन में आप डैमेज passport का चयन करेंगे और आप अपने दूसरे passport के लिए अप्लाई कर देंगे। अब आप अगर यदि अपने passport में पेजेस बढ़ाना चाहते हैं तो इस वाले विकल्प को चयन करेंगे। और अगर यदि आपका passport गुम हो चुका है फिर आप लॉस्ट passport पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर नीचे दो विकल्प नजर आ रहे हैं। अब अगर यदि आपके passport को एक्सपायर हुए तीन साल या उससे अधिक हो चुका है तो आप फर्स्ट वाले विकल्प यानी कि इस पर क्लिक करेंगे। और अगर यदि आपका passport expire होने में अभी समय है, तीन साल के अंदर ही अभी एक्सपायर हुआ है यानी कि एक्सपायर हुए कंप्लीट तीन साल नहीं हुए हैं, आप सेकंड वाले विकल्प का चयन करेंगे। तो इस प्रकार से आप अपने अनुसार दिए गए विकल्पों का चयन करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। गिवन नेम में आप जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ दे रहे हैं, जैसे कि मैं आधार के अनुसार passport के लिए आवेदन कर रहा हूँ तो यहाँ पर आधार में जो भी स्पेलिंग है मैं उसे दर्ज करूंगा। याद रहे कि आधार कार्ड में और passport में एक से नेम की स्पेलिंग होना चाहिए, एड्रेस एक सा होना चाहिए, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ सब एक सी होनी चाहिए, क्योंकि आधार के अनुसार ही आपकी सारी जानकारी passport में ली जाएगी। मैं सबसे पहले यहाँ पर नाम दे देता हूँ। गिवन नेम में जाता हूँ। फर्स्ट वाले कॉलम में आपको first name plus middle name दोनों एक साथ में ही दर्ज करना है। अगर यदि आपके आधार में सरनेम नहीं दिया हुआ है तो आप इसे सरनेम वाले विकल्प को छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जिन पर स्टार लगा हुआ है सिर्फ आपको उन्हीं बॉक्स को भरना जरूरी है। तो हम यहाँ पर फर्स्ट नेम और प्लस मिडिल नेम दोनों एक साथ दे देते हैं। किन्हीं किन्हीं केस में किसी व्यक्ति का सिर्फ फर्स्ट नेम ही होता है तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पर अगर फर्स्ट नेम है तो आप सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट नेम भी दे सकते हैं। काफी सारे लोग first name, middle name, last name में कंफ्यूज होते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपका नाम है सलमा आरा तो सलमा फर्स्ट नेम में जाएगा, आरा मिडिल नेम में जाएगा। और खान भी लिखते हैं तो फिर वो खान अगर सरनेम हो जाता है तो यहाँ पर सरनेम में चला जाएगा। और अगर यदि मैं चाहूँ खान को भी इसमें ही ऐड कर दूँ, first name plus middle name plus last name, तो वह भी चल जाएगा। और अगर यदि आपका नाम सिर्फ सलमा है या फिर सलीम है, सिंगल नेम है, यानी कि फर्स्ट नेम बस है, तो आप यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम बस दर्ज कर देंगे। इसके बाद आप नीचे जेंडर का चयन करेंगे। जेंडर का चयन करने के बाद आप पूछा जा रहा है कि आप किसी और अन्य नाम से जाने जाते हैं, तो यस या नो का चयन करेंगे। आपने कभी अपना नाम चेंज किया है या नहीं, उसका चयन करेंगे। आवेदक का डेट ऑफ बर्थ के लिए आप इस कैलेंडर के बॉक्स पर आइकन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले सन का चयन कर लेंगे, फिर इसके बाद मंथ का चयन करेंगे, फिर डेट का चयन करेंगे। आवेदक की पैदाइश इंडिया के बाहर है तो यस पर क्लिक करेंगे और उसका विवरण दे देंगे, कौन सी सिटी, विलेज और कौन सी कंट्री में है। अगर इंडिया में ही पैदा हुआ है तो यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे। अब प्लेस ऑफ बर्थ में अब जिस गाँव, शहर या सिटी में पैदा हुए हैं उसका नाम यहाँ पर दर्ज कर देना है। स्टेट का चयन करना है जहाँ पर पैदा हुए हैं और डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है। वैवाहिक स्थिति का चयन करना है, सिंगल है, विधवा है, मैरिड है, उसका चयन करना है। इंडिया में कब से रह रहे हैं, पैदाइश से रह रहे हैं तो बर्थ का चयन करेंगे। पैन कार्ड अगर यदि है, पैन कार्ड नंबर दर्ज कर देंगे। वोटर कार्ड अगर यदि है तो वोटर आईडी कार्ड नंबर दर्ज कर देंगे। अगर नहीं है तो इनकेस आप इसे छोड़ भी सकते हैं। एम्प्लॉय टाइप में आप यहाँ जाएंगे, आवेदक क्या काम करता है उसकी जानकारी आपको यहाँ दर्ज करनी है। गवर्नमेंट जॉब है, प्राइवेट जॉब है, कोई भी काम नहीं करते, या फिर स्टूडेंट है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, इसकी आपको जानकारी दे देनी है। अगर यदि आप जिसका passport अप्लाई कर रहे हैं उसकी एज 18 से कम की है और माता पिता गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करेंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिटेल्स यहाँ पर दर्ज करनी है कि आवेदक ने किस कक्षा तक पढ़ाई की है, आवेदक ग्रेजुएशन है या फिर उससे अधिक पढ़ाई की है तो फर्स्ट वाले विकल्प का चयन करेंगे। आवेदक ने कक्षा सातवीं या फिर उससे निचले स्तर की पढ़ाई की हुई है या फिर पढ़ाई नहीं की हुई है तो आप सेकेंड वाले विकल्प का चयन करेंगे। आवेदक ने कक्षा दसवीं या फिर उससे अधिक की पढ़ाई की हुई है कक्षा बारहवीं तक, टेंथ पास एंड अबव का चयन करेंगे। और अगर यदि आवेदक ने क्लास एट और नाइन्थ स्टैंडर्ड की पढ़ाई की हुई है तो फोर्थ वाले विकल्प का चयन करेंगे। अपने ही आप यहाँ पर ईसीआर और नॉन ईसीआर ले लेगा। मेरे केस में यहाँ पर ईसीआर में जा रहा है क्योंकि ईसीआर passport और नॉन ईसीआर passport क्या कहलाता है इस पर मैंने प्रॉपर एक वीडियोस और पोस्ट लिख दिया। लिंक ऊपर आई बटन और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शॉर्टकट में अगर मैं बताऊं, ईसीआर passport वह कहलाता है जिन्होंने दसवीं से कम की पढ़ाई की होती है। नॉन ईसीआर passport वह कहलाता है जिन्होंने टेंथ क्लास या उसके ऊपर की पढ़ाई की होती है, तो ऐसे केस में उनका passport नॉन ईसीआर कैटेगरी में आता है। अगर आवेदक ने दसवीं कक्षा के नीचे की पढ़ाई की हुई है तो इसका passport अपने ही आप ईसीआर कैटेगरी में चला जाएगा। अब ईसीआर नॉन ईसीआर क्या कहलाता है इसके ऊपर प्रॉपर डिटेल्स मैंने पोस्ट लिख दिया है, तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं और संक्षिप्त में जान सकते हैं ईसीआर और नॉन ईसीआर क्या कहलाता है। अब नीचे आधार कार्ड नंबर दर्ज कर देना है आवेदक का जिसका passport के लिए अप्लाई कर रहे हैं। नीचे यस पर क्लिक करेंगे, सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करना जरूरी है जिससे कि आपके passport की जो भी जानकारी आपने दी है वह सेव हो जाए। इसके बाद दोबारा से यस पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
अब इसके बाद आवेदक के फादर का नाम दर्ज करना है। याद रहे फादर का फर्स्ट नेम और मिडिल नेम एक ही कॉलम में आना चाहिए। सर नेम अगर देना चाहते हैं तो सेकंड बॉक्स में दे सकते हैं, अन्यथा आप इसे छोड़ भी सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से मदर का नेम इस बॉक्स में दे देना है, आवेदक के मदर का नेम। अगर यदि कोई लीगल गार्जियंस है तो लीगल गार्जियंस के नाम इस बॉक्स में भरेंगे। और अगर शादीशुदा है तो वैवाहिक स्थिति में पति या पत्नी जिसका भी नाम देना चाहते हैं तो यहाँ पर इस कॉलम में पति या पत्नी का नाम आप दे सकते हैं। फर्स्ट नेम और मिडिल नेम यहाँ पर आपको फर्स्ट कॉलम में डालना है और सर नेम आप सेकेंड कॉलम में डालेंगे। इसके बाद सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अगर आवेदक का एड्रेस इंडिया के बाहर है तो यस पर क्लिक करेंगे और अगर यदि आवेदक का एड्रेस इंडिया में ही है तो नो पर क्लिक करेंगे और आवेदक के आधार के अनुसार पूरा एड्रेस यहाँ पर फिल कर देंगे। याद रहे 48 कैरेक्टर में ही आपको पूरा एड्रेस फिल करना है, तो जरूरी नहीं कि आप पूरा फुल एड्रेस डालें, जो मेन मेन एड्रेस है आप वही डाल सकते हैं, जैसे कि हाउस नंबर, स्ट्रीट नंबर और लैंडमार्क, बस ये तीन चीज आप डाल सकते हैं। इसके बाद आवेदक का जो भी एड्रेस दे रहे हैं तो वह एड्रेस विलेज, टाउन या सिटी के अंतर्गत आता है तो उसका नाम यहाँ दर्ज कर देना है। स्टेट का चयन करना है, डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है, पुलिस स्टेशन का यहाँ पर चयन कर लेंगे, आवेदक का कौन सा पुलिस थाना लग रहा है, पोस्टल एरिया पिन कोड दर्ज कर देंगे, आवेदक का मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे, ईमेल आईडी दर्ज करेंगे। अब जो आपने ऊपर पता दिया हुआ है, क्या आवेदक का परमानेंट एड्रेस है, है तो यस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करेंगे। अगर यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे पूछा जा रहा है आवेदक का परमानेंट एड्रेस सेम एड्रेस है जिस पते पर अभी वह रह रहा है, अगर रह रहा है तो यस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करेंगे और आवेदक अभी जहाँ भी रह रहा है उस एड्रेस के नीचे जानकारी दे देंगे। फिलहाल परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो यस पर क्लिक करेंगे। सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ऊपर ओके पर क्लिक करेंगे, दोबारा से फिर ओके पर क्लिक करेंगे। इमरजेंसी कॉन्टैक्ट में आप आवेदक के किसी भी रिलेटिव का नाम और एड्रेस यहाँ दर्ज करना है। हस्बैंड, पति, बच्चे, भाई, माता पिता, किसी का भी आप इमरजेंसी में नाम दे सकते हैं और उसका एड्रेस यहाँ पर फिल कर सकते हैं। जिसका भी ऊपर नाम और एड्रेस दे रहे हैं उसका मोबाइल नंबर नीचे फिल कर देंगे। इसके बाद सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नाम और एड्रेस आपको एक साथ देना है। फॉर एग्जाम्पल इमरान, और अगर मेरा एड्रेस है तो मैं कॉमा लगाकर जो भी एड्रेस है डेमो एड्रेस, उसका एड्रेस यहाँ टाइप कर दूंगा। अब यहाँ पर पुराने passport की जानकारी मांगी जा रही है तो passport नंबर आपको यहाँ दर्ज करना है जो कि आपको passport में यहाँ पर नजर आ जाएगा। इसके बाद डेट ऑफ इशू, passport में आपका passport कब इशू किया गया है उसकी डेट यहाँ सेलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए कैलेंडर पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले सन का चयन करेंगे और फिर मंथ का चयन करेंगे और फिर डेट का चयन कर लेंगे। ठीक इसी प्रकार से passport कब एक्सपायर हो रहा है उसकी डेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। passport कहाँ से इशू किया गया था, किस विलेज, टाउन या सिटी से, उसका नाम आपको passport में नजर आ जाएगा। तो passport इशू प्लेस नेम आपको यहाँ पर दर्ज कर देना है। अब passport का फाइल नंबर दर्ज करना है जो कि आपको passport में सबसे लास्ट में आपको नीचे की ओर नजर आ जाएगा। अब पूछा जा रहा है क्या आपके passport की जानकारी passport ऑफिस में है, तो बिल्कुल है, क्योंकि सुधार में जा रहा है तो पहले से ही अवेलेबल होना चाहिए। तो डिटेल्स अवेलेबल पर क्लिक करेंगे। passport नंबर हम दोबारा से यहाँ पर दर्ज कर देंगे।
और passport इशू डेट हम यहाँ पर दोबारा से सिलेक्ट कर लेंगे और एक्सपायरी डेट भी दोबारा से हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। Place of passport issue city का नाम हम यहाँ पर दर्ज कर देंगे। अब यहाँ नीचे पूछा जा रहा है कि आपने कभी passport के लिए अप्लाई किया था लेकिन किन्हीं कारणों से आपका passport इशू नहीं किया गया है। अगर ऐसा कंडीशन है तो यस पर क्लिक करेंगे और नीचे रीजंस दे देंगे, फाइल नेम वगैरह। और अगर यदि ऐसा नहीं है तो सीधे नो पर क्लिक करके सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है जिस पर आपको यस या नो पर क्लिक करना है। अगर किसी भी प्रकार का यहाँ पर आपने क्राइम किया है या नहीं किया है उस सभी की जानकारी यहाँ पर पूछी जा रही है। अगर यदि आपसे इंग्लिश नहीं आती तो आपसे जो भी यहाँ पर पूछा जा रहा है तो आप इसे यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, गूगल ट्रांसलेट में जाएंगे और इसे ट्रांसलेट कर लेंगे इंग्लिश टू हिंदी में। और यहाँ पर आप और यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है आप उसका यस या नो पर जवाब दे सकते हैं कि आपके द्वारा किए गए अपराध के संबंध में कोई कार्रवाई भारत में आपराधिक अदालत में संबित लंबित है, यानी कि किसी प्रकार का केस चल रहा है या नहीं, तो उसका जानकारी देना है। ठीक इसी प्रकार से आप एक एक करके सभी पर यस या नो पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद सेव माई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक प्रारूप दिखाया जा रहा है, जो भी passport में आपकी जानकारी प्रिंट होकर के आना है। आपको यहाँ पर अच्छे से स्पेलिंग मिला लेना है, नेम की स्पेलिंग, जन्म तिथि, स्थान, पिता का नाम, माता का नाम, पति या पत्नी का नाम, एड्रेस, पुराने passport की जानकारी, सभी जानकारी मिला लेना है। उसके बाद में ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बर्थ प्रूफ के लिए काफी सारे डॉक्यूमेंट्स बताए जा रहे हैं। इनमें से आपके पास में जो भी डॉक्यूमेंट्स है आपको उसका चयन कर लेना है, जो कि आपको अपॉइंटमेंट के वक्त दिखाना आवश्यक है। ठीक इसी प्रकार से आप नीचे एड्रेस प्रूफ के लिए इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स का चयन कर सकते हैं। इनमें आपका एड्रेस बिल्कुल परफेक्ट मौजूद होना चाहिए जो कि आपने अभी passport में दिया हुआ है। आप यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। 2023 तक तो प्रूफ ऑफ बर्थ के लिए आप आधार कार्ड का भी चयन कर सकते थे, लेकिन अब प्रूफ ऑफ बर्थ में आपको यहाँ से आधार कार्ड का विकल्प अलग कर दिया गया है। किसी भी प्रकार का आपका passport गुमा हुआ है या लॉस हो गया है तो आपको एनेक्सर एफ की आवश्यकता होगी। इस केस में आप इस बॉक्स को टिक करेंगे और एनेक्सर एफ को आप डाउनलोड कर लेंगे। इस प्रकार का फॉर्म आएगा, लेकिन ये फॉर्म आपको सिर्फ तभी लगना है जब आपका passport आपने डैमेज कैटेगरी में भरा हुआ है, यानी कि आपका passport गुम चुका है या फिर डैमेज हो चुका है। इस केस में आपको इस फॉर्म को फिल करके वहां पर अपॉइंटमेंट के वक्त आपको इस फॉर्म को देने की आवश्यकता होगी। अगर यदि आपका passport डैमेज नहीं है, सिर्फ आप Renewal करना चाहते हैं, आप यहाँ डिजी लॉकर का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एड्रेस प्रूफ के लिए। अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स डिजिटल लॉकर में पड़ा हुआ है तो आप उसके लिए डिजिटल लॉकर को एक्सेस भी यहाँ से करा सकते हैं और वहां से ही उसे अटैच कर सकते हैं। इसके बाद नीचे प्लेस का चयन करेंगे, जहां से भी आप passport के लिए आवेदन कर रहे हैं उस जगह प्लेस का नाम आप दर्ज कर देंगे। I agree के बॉक्स को टिक करेंगे, सेव माई डिटेल्स में क्लिक कर देंगे। आपने जो भी जानकारी दी है उसे दोबारा से चेक करना चाहते हैं, प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आवेदक की आपने जो भी फॉर्म में जानकारी दी है वही सारी जानकारी आ गई है। आप इसे एक बार अच्छे से चेक कर सकते हैं या फिर इसका प्रिंट भी निकाल के अच्छे से चेक कर सकते हैं। और अगर जानकारी सभी चीज सही है तो सीधे सबमिट फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद पेमेंट का विकल्प आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पर क्लिक करना है। ऑनलाइन पेमेंट के स्टेट बैंक के ऑप्शन को सिलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको शेड्यूल अपॉइंटमेंट बुक करना है तो नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। राइट में आपको यहाँ पर कुछ passport सेवा केंद्र के नेम शो हो रहे हैं, उसके साथ में उस passport सेवा केंद्र में किस तारीख में डेट अवेलेबल है वह भी यहाँ पर शो हो रही है, आप यहाँ पर देख पाएंगे। या तो फिर लेफ्ट में आप जहाँ पर भी अपने नज़दीकी passport सेवा केंद्र में अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं यहाँ पे आप उस passport सेवा केंद्र का चयन कर लेंगे। इसके बाद नीचे इस कैप्चर कोड को इस बॉक्स में दर्ज करेंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जो भी नज़दीकी डेट है वह यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। इसके अलावा आप कोई दूसरी डेट लेना चाहते हैं तो नीचे कैलेंडर पर क्लिक करेंगे। जो भी डेट आपको रेड कलर में नजर आ रही है मतलब यहाँ पर अपॉइंटमेंट आपको नहीं मिलेगा। जो भी डेट आपको ग्रीन में नजर आ रही है मतलब आप इन डेट पर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। जो भी डेट का चयन करना चाहते हैं डेट को सिलेक्ट कर लेंगे। पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक करेंगे, ओके I understand पर क्लिक करेंगे। पेमेंट गेटवे के अलग अलग माध्यम आप यहाँ पर देख सकते हैं। एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। आपका स्टेट बैंक में नेट बैंकिंग नहीं है तो आप कोई दूसरे नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं, तो अदर बैंक नेट बैंकिंग का चयन करके आप दूसरे किसी बैंक से पेमेंट सक्सेस कर सकते हैं। यूपीआई पेमेंट के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो यूपीआई पर क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, क्यूआर कोड के माध्यम से करना चाहते हैं या यूपीआई नंबर के माध्यम से तो उसका चयन करेंगे। मैं यहाँ क्यूआर कोड के माध्यम से करना चाहता हूँ तो क्यूआर कोड का चयन करेंगे। अब यहाँ पर एक क्यूआर कोड जनरेट हो चुका है, उस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है और पेमेंट सक्सेसफुल कर लेना है। यहाँ पर आपको पेमेंट भी शो हो रही है कि जितनी आपको यूपीआई से passport की फीस काटी जानी है। एक बार पेमेंट कर देने के बाद आप passport में भरे गए फॉर्म की किसी भी प्रकार का सुधार नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए पेमेंट करने से पहले ही आप सुनिश्चित कर लें कि आपने जो भी जानकारी दी है वह सही है। कुछ समय का आपको वेट करना है। यहाँ पर आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। यहाँ पर आप पेमेंट स्टेटस देख पाएंगे, पेमेंट सक्सेस का विकल्प आ रहा है तो पेमेंट सक्सेस हो चुकी है। काफी केस में देखा जाता है यहाँ पर पेंडिंग शो होता है। पेंडिंग शो होने की स्थिति में आपको दोबारा से पेमेंट नहीं करनी है, पहले पेमेंट क्लियर करना है और पेमेंट अगर फेल्ड होता है तो ही आपको पेमेंट करनी है। इसके ऊपर मैंने प्रॉपर वीडियोस बना दिया है, ये वाली वीडियोस जाकर के देखेंगे। अगर पेमेंट पेंडिंग शो हो रही है तो आप इसे कैसे क्लियर करेंगे, यहाँ पर आप जाकर के देख लेना, जानकारी मिल जाएगी। प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे, नीचे आएंगे, प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पर दोबारा से क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पर passport की अपॉइंटमेंट की रिसिप्ट मिल जाएगी। लेफ्ट में आवेदक की सारी जानकारी दिखाई जाएगी, राइट में एप्लीकेशन फीस अपॉइंटमेंट डिटेल्स में जहां पर भी आपका passport सेवा केंद्र है उसका परफेक्ट एड्रेस आ रहा है कि आपको इस एड्रेस पर जाना है। नीचे अपॉइंटमेंट की डेट आप देख सकते हैं, किस डेट में आपको अपॉइंटमेंट में जाना है और आपका टाइम कब है अपॉइंटमेंट का और रिपोर्टिंग टाइम आपको कब देनी है, तो नीचे डेट और टाइम भी रिपोर्टिंग की आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे बैच और सीक्वेंस नंबर भी आपको नजर आ जाएगा। इसका प्रिंट लेने के लिए नीचे की ओर आएंगे, प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे और सिर्फ फर्स्ट पेज का ही आपको प्रिंट लेना है, बाकी के नीचे दो एक्स्ट्रा प्रिंट है, आपको उसे स्किप कर देना है। अब हम इसके बाद डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। अब हम डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट्स में Aadhaar card, passport size photo, आपने एड्रेस प्रूफ के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स का चयन किया है, ये डॉक्यूमेंट्स आपको passport अपॉइंटमेंट के वक्त ले जाना अनिवार्य है। इन सभी के दो सेट फोटोकॉपी आपको जरूर से ले जाना है। अगर यदि आपका कुछ करेक्शन है तो आपको वहां पर न्यूज़पेपर की इश्तेहार की कटिंग लग सकती है। आपको किन्हीं भी दो न्यूज़पेपर में इश्तेहार देना है कि आप अपने passport में जो भी चेंजेस करवा रहे हैं तो इश्तेहार आपको पेपर में देना अनिवार्य होगा और उसकी कटिंग आपको passport ऑफिस में अपॉइंटमेंट के वक्त लेकर जानी होगी। यह विकल्प सिर्फ और सिर्फ सुधार के लिए होता है। जब आप पता या डेट ऑफ बर्थ में सुधार करना चाहते हैं या husband नेम में सुधार करना चाहते हैं। अगर Renewal करना चाहते हैं तो Renewal में आपको पेपर में इश्तेहार की आवश्यकता नहीं होती है। अपॉइंटमेंट कंप्लीट होने के बाद अब आपकी जो फाइल है वह आपके थाने में पहुंचा दी जाएगी। अब आपको आपके थाने में दो से तीन दिन के बाद संपर्क करना है कि आपने passport के लिए आवेदन किया था, आपकी फाइल थाने में आई है या नहीं। अगर आई है तो वहां से आपको थानेदार डॉक्यूमेंट्स बता देगा कि ये डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के आना है, तो आप वह डॉक्यूमेंट्स थाने में ले जाकर अपना पुलिस वेरिफिकेशन करवा लेंगे। और जब पुलिस वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है तो सात से पंद्रह दिन के अंदर आपका passport आपके पते पर पहुंचा दिया जाता है। इस प्रकार से आप अपने passport को रिन्यू करवा सकते हैं और उसमें करेक्शन कर सकते हैं। होप की जानकारी पसंद आई होगी। किसी भी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को अभी Subscribe एवं फॉलो जरूर करें और हाँ, जरूरतमंद के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियोस में। जय हिंद, वंदे मातरम।